ज़्यादातर लोग कैलकुलेटर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उनके फ़ंक्शन के बारे में उनको पता नहीं है। तो चलिए हम आज बातें करते हैं कि कंप्यूटर में कौन-कौन से फ़ंक्शन होते हैं, कैलकुलेटर में कौन-कौन से फ़ंक्शन होते हैं, उस पर बात करें। जो मोटे-मोटे जो फ़ंक्शन है, इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन है, हम उस पर बातें करते हैं। जैसे कि आप कैलकुलेटर में M plus, M minus, M R, M C का मतलब क्या होता है, तो चलते हैं हम आपको ये बताएँ कि आपको ये बताने का ये मतलब है कि आप इसकी जानकारी रखें और अपना इस्तेमाल करें। एम का एम सी का मतलब क्या होता है? एम सी का मतलब होता है कि मेमोरी का कैलकुलेशन करने के बाद एम सी बटन जरूर दबाएँ, वरना अगली कैलकुलेशन के रिजल्ट गलत साबित होंगे। इसलिए एम सी को मेमोरी क्लियर कहते हैं, यानी कि अभी तक सारे कैलकुलेशन इस बटन से क्लियर हो जाती है, तो इसलिए एमसी हो गया। एमसी का मतलब कंप्यूटर में एमसी लिखा हुआ है। दूसरा होता है एमआर। एमआर अब हम दोनों कैलकुलेशन के बीच में जो मेमोरी कैलकुलेशन जो सेव हो चुके, अब संपूर्ण परिवार परिणाम जानने के लिए हम एमआर का बटन दबाएँगे। एमआर बटन का मतलब होता है कि मेमोरी रिकॉर्ड, जो नतीजा जानने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये हो गया एम एम आर का मतलब। अब आते हैं कि इसके बाद कौन सा बटन दबाएँगे। इसके बाद कंप्यूटर में एम प्लस का बटन होता है। एम प्लस का बटन होता है मेमोरी प्लस। मेमोरी काम काम है कैलकुलेशन का, मेमोरी को जोड़ने के और घटाने के अलावा मल्टीप्लाई, इन सब का कंबाइंड रिजल्ट निकालता है। तो ये एम प्लस का मतलब होता है कि इसमें मैक्सिमम से मैक्सिमम आप काम कर सकते हैं। उसके बाद आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा है, आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि हम अच्छे अच्छे इसी तरह के वीडियो लाता रहूं। Thank you. और हमेशा कंप्यूटर जब भी इस्तेमाल करें उस पर अपना पकड़ बनाएं।